साथियों, आज मैं आपका सिर्फ और सिर्फ अधिकतम दो मिनट लेना चाहूँगा, क्योंकि एक छोटी सी अपडेट आपको देना चाहता हूँ। हो सकता है कि आपकी भी ये क्वेरी हो, क्योंकि इन क्वेश्चंस के रिगार्डिंग मेरे पास कई बार कॉल भी आई है और मेरे पास कई सारे मैसेज भी आ चुके हैं इन दो क्वेरीज़ को लेकर कि मान लीजिए आपने एम वन और एम टू का पेपर लॉक किया है, बाई चांस आप किसी में फ़ेल हो जाते हैं तो उस केस में क्या आपको सारे पेपर दोबारा से देने होंगे, या फिर आपने एम वन और एम टू का पेपर फिल किया है, क्या एम वन में फ़ेल होने पर आप पेपर टू में भी फ़ेल माना जाएगा, या फिर आपका जो एडमिट कार्ड है उसमें लिख के आ गया है मीडियम इंग्लिश और पेपर आप देना चाहते हैं हिंदी में, या फिर एडमिट कार्ड में लिखा हुआ है हिंदी और आप देना चाहते हैं इंग्लिश में, तो क्या ये पॉसिबल है? अगर आपकी भी ये क्वेरी है तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं, वरना आप इस वीडियो को स्किप कर दीजिए, क्योंकि आपके लिए एक एक मिनट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सो पहली बात तो ये है कि अगर आप O level में पेपर आपके चार होते हैं, चार पेपर में से आप जो पेपर पास करते जाएंगे वो पेपर आपको दोबारा से नहीं देने हैं, ठीक है। दूसरी बात ये है कि अगर आप पेपर वन में फ़ेल हो जाते हैं तो आपका पेपर दो में फ़ेल नहीं माना जाएगा, अगर उसमें फ़ेल होंगे तो ही आपका उसमें सो होगा। कहने का मीन्स ये है कि O level में आप जितने पेपर में पास हो जाएंगे वो आपको दोबारा से नहीं देने हैं, जितने में आप बाई चांस फेल हो जाएंगे। फ़िलहाल मेरी आपके साथ में शुभकामनाएं हैं और आपका आपकी मेहनत है, आप फेल नहीं होंगे, बट फिर भी बाई चांस अगर आप फेल हो जाते हैं तो जिसमें आप फेल होंगे सिर्फ आपको वही पेपर देना होगा। दूसरी बात यह है कि आप फेल कब माने जाएंगे। ध्यान दीजिएगा, जो पेपर आपका होता है पेपर दो पार्ट में होता है, पार्ट ए पार्ट बी। मैं आपको ये बात कई बार बता चुका हूँ, अगर आप लोग एग्ज़ाम पहली बार देने जा रहे हैं तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप इस वीडियो को देखिए। मैंने दो तीन दिन पहले एक वीडियो अपलोड की थी, मैं आपको दिखाता हूँ, शायद वो इसका वो उसका जो थंबनेल है वो कुछ इस टाइप से है। मैं आपको इस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अगर आप इस वीडियो को देख लेंगे तो जो भी आपके मन में, मन में डाउट्स आ रहे हैं वो सारे क्लियर हो जाएंगे। फिलहाल हम पॉइंट पे आते हैं, तो कहाँ गया, ये रहा, ठीक, चलिए। तो आपका बात क्लियर हो गया। तो जो आपका पेपर होता है, पेपर आपका दो पार्ट में होता है। पार्ट ए आपका होता है चालीस नंबर का जो कि ऑब्जेक्टिव होता है, और जो पार्ट बी है वो आपका होता है डिस्क्रिप्टिव, यानी कि उसमें आपको पेन से आंसर लिखने होते हैं। अगर आपके पार्ट ए में जो आपका होता है चालीस नंबर का, अगर इसमें आपके कम से कम बीस नंबर आएंगे तभी आपकी पार्ट टू की कॉपी चेक होगी। ध्यान दीजिए, यहाँ पर पेपर वन अलग चीज़ है, जो पेपर है वो आपका दो पार्ट में होता है, पेपर वन नहीं होता है। पेपर दो पार्ट में होता है, एक पार्ट होता है चालीस नंबर का जिसमें आपकी बीस नंबर लाना कंपलसरी है, तभी आपकी पार्ट बी कॉपी चेक होगी और आपके ओवरऑल सौ में से पचास नंबर आने चाहिए, तभी आप पास माने जाएंगे, ठीक है। पहली बात तो रही है। दूसरी बात यह है कि मान लीजिए जो आपका एडमिट कार्ड है उसमें मीडियम लिखा हुआ है इंग्लिश और आप हिंदी में पेपर देना चाहते हैं, या फिर आपका जो एडमिट कार्ड है उसमें मीडियम है हिंदी और आप इंग्लिश में देना चाहते हैं, तो इस केस में क्या यह पॉसिबल है? तो इसका आंसर है जी हाँ। जो आपका एडमिट कार्ड है उसमें कौन सा मीडियम है, इंग्लिश है या फिर हिंदी है, उससे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जिसमें आप एग्ज़ाम देना चाहते हैं वो आपको फिल करना होगा ओ एम आर सीट में। जब आप एग्ज़ाम देने जाएंगे तो वहाँ पर आपको पार्ट वन को सॉल्व करने के लिए मिलेगी ओ एम आर सीट, जिसमें आपसे वो पूछेगा, ऑप्शन उसमें रहेगा कि आप पेपर किस में देंगे, हिंदी में या फिर इंग्लिश में। तो जो आपको देना हो, अगर आपको हिंदी में देना है तो आप वहाँ पर हिंदी में टिक करिएगा, एडमिट कार्ड से कोई दिक्कत नहीं है। अगर उसमें हिंदी है तो आप इंग्लिश में दे सकते हैं, अगर आपका इंग्लिश में है तो आप हिंदी में दे सकते हैं। तो ये एक छोटा सा अपडेट था, हो सकता है कि आपका भी डाउट हो, तो अगर आपके मन में डाउट कोई और भी है, फिलहाल आप, मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप इस वीडियो को देखिए। अगर आप इस वीडियो को देख लेंगे तो आपके मन में कोई भी डाउट नहीं रहेगा। फिर भी कोई डाउट आपको एग्जाम को लेकर है तो आप कमेंट कर दीजिएगा, या फिर आप मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं। आपको यहाँ पर राइट साइड में टॉप में मेरा मोबाइल नंबर दिख रहा होगा, तो मैं आपके डाउट क्लियर कर दूंगा। सो गाइस, जय हिंद, जय Bharat, best of luck, thank you friends.